नमस्कार दोस्तों, SafetyExpert चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज का टॉपिक है safety committee. Safety committee meeting क्यों लेना जरूरी है, इसमें हम पांच पॉइंट देखेंगे। देखो, व्हाट इज safety committee, दूसरा है purpose of safety committee, third number है नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स, इसमें कितने लोग पार्टिसिपेंट्स रहते हैं, कौन-कौन रहते हैं। चौथा है मेंबर्स ऑफ safety committee, कौन से कौन से मेंबर्स इसमें होने चाहिए। पांचवा है how to conduct safety committee meeting, safety committee meeting कैसे कंडक्ट की जाती है, उसमें क्या-क्या है वो हम लोग देखने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, as per factory act 1948 section 41 sub section G के अनुसार workers participation in safety management, इसमें safety committee meeting के बारे में बताया है। Safety committee meeting workers and employees इन दोनों के बीच में रेगुलर होनी चाहिए। इसका ध्येय क्या है, इस मीटिंग लेने से क्या फायदा है, इस मीटिंग में क्या हो जाता है, सेफ्टी की जो इश्यू है वो अपन डिस्कस करते हैं। ये मीटिंग का मेन गोल है, ये safety committee meeting का गोल है कि सेफ्टी कल्चर क्रिएट करना है वर्कर और एम्प्लॉयज के बीच में और ऑर्गेनाइजेशन बीच में। चलो दूसरा पॉइंट है purpose of safety committee. Safety committee समिति का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य है एम्प्लॉयज और कामगार के बीच में सुरक्षा को बढ़ावा देना और सुरक्षा को बनाए रखना। उसके साथ साथ मैनेजर्स, इंजीनियर्स, सुपरवाइजर्स, एम्प्लॉयज इनके थ्रू या इनको सुरक्षा का अवेयरनेस देना, नए नए सुरक्षा के ट्रेनिंग देना, एक्टिविटीज लेना। उसका कारण क्या है, ये साइट के ऊपर उन, उन खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी जमा ले, वो जो काम कर रहे वो सुरक्षा में काम करे। सुरक्षा में काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, दुर्घटनाओं की रोकथाम हो जाएगी। इसके लिए उनको क्या करना जरूरी है, एम्प्लॉयज को, मैनेजर्स को, इंजीनियर्स को, सुपरवाइजर्स को अवेयरनेस होना, सेफ्टी के बारे में अवेयरनेस और ट्रेनिंग होना जरूरी है। इसके लिए safety committee meeting का उद्देश्य है कि ट्रेनिंग और अवेयरनेस जागरूक रखना है, उसमें डिस्कस करना है हेल्थ और सेफ्टी के प्रॉब्लम्स में। तो चलो तीसरा देखते हैं numbers of participants. Safety committee meeting में मैनेजमेंट के जितने लोग हैं उतने ही लोग workers या कॉन्ट्रैक्टर्स के होने चाहिए। देखो पचास टक्का लोग मैनेजमेंट के हैं तो पचास टक्का लोग workers कॉन्ट्रैक्टर्स के होने जरूरी है।
तो चौथा है members of safety committee. Safety committee में कौन कौन मेंबर्स होना चाहिए? पचास पचास टक्का लोग होना चाहिए, ये तो हमने देख लिया। मेंबर्स कौन कौन होना चाहिए, तो चलो देखते हैं। Senior manager, senior manager from management, senior manager management की तरफ से कौन होना चाहिए? सीनियर मैनेजर होना चाहिए। उसके बाद ये एचएससी रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए या एचएससी मैनेजर होना चाहिए। डिपार्टमेंट्स मैनेजर होना चाहिए, फॉर एग्जांपल सिविल डिपार्टमेंट का मैनेजर होना चाहिए, मैकेनिकल डिपार्टमेंट का मैनेजर होना चाहिए, एमईपी डिपार्टमेंट का मैनेजर होना चाहिए, पीएनएम डिपार्टमेंट का मैनेजर होना चाहिए। ये मैनेजमेंट के जितने भी लोग आए वैसे कि कॉन्ट्रैक्टर्स आने चाहिए, कॉन्ट्रैक्टर के लोग आने चाहिए, फॉरमैन आने चाहिए, सुपरवाइजर लोग आने चाहिए कॉन्ट्रैक्टर्स के। ये सब लोग safety committee meeting में आने जरूरी है। पांचवा है how to conduct safety committee meeting. Safety committee meeting कैसे कंडक्ट करते हैं? पहली बात तो ये है, आप कौन से भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो तो पहले उधर safety committee टीम या safety committee मेंबर्स बनाना जरूरी है। वह committee meeting में हर एक डिपार्टमेंट के मेंबर होने जरूरी है। हेड होने चाहिए, रिप्रेजेंटेटिव होने चाहिए, head of for example HSE department, civil department, mechanical department, MEP department, store department, project manager, plant incharge, engineer, supervisor, ये सब लोग होने जरूरी है। तो देखिए, सुरक्षा समिति की बैठक आयोजित करने से पहले हमें सबको मेल भेजना जरूरी है। उस मेल में देखो क्या क्या होना चाहिए, बैठक की तारीख क्या है, कौन सा तारीख को बैठक होने वाली है, बैठक का समय क्या है, बैठक का स्थान क्या है, बैठक कहाँ होने वाली है। यह सब मेल अपने को safety committee मेंबर्स को भेजना जरूरी है। हर एक विभाग के लिए यह मेल जाना जरूरी है। उसके बाद है सुरक्षा समिति की बैठक के समय सुरक्षा बिंदुओं की चर्चा पे बात करना बहुत जरूरी है, जैसे कि अनसेफ एक्ट, अनसेफ कंडीशन कैसे होते हैं, कौन से साइड पे होते हैं, नियर मिस क्या है, नियर मिस कैसे होता है, इंसिडेंट क्या है, एक्सीडेंट क्या है, उसको टालने के लिए क्या-क्या करना जरूरी है, यह ये मीटिंग में डिस्कस होना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि कोई एक्सेप्शन चालू है, बैरिगेशन लगाया नहीं है, तो बैरिगेशन होना जरूरी है, ये इंजीनियर को इन्फॉर्म करना जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल बहुत लोग इंजीनियर के अंडर काम कर रहे हैं लेकिन पीपीज का इस्तेमाल ठीक से नहीं कर रहे, पीपीज नहीं पहन रहे, फिर भी इंजीनियर उनके सामने वैसे देख रहे, तो इंजीनियर को समझा देना यह मीटिंग में अपना काम है।
उसके बाद है safety committee meeting में जितने भी पॉइंट डिस्कस होते हैं वह अपने डायरी में, ब्लैंक पेज में या बुक में लिख के लेना बहुत ज़रूरी है। मीटिंग अटेंड करने में, करते समय में अटेंडेंस शीट पे सबका सिग्नेचर लेना बहुत ज़रूरी है। ये है safety committee meeting में कौन कौन मेंबर्स आए थे, कौन कौन सदस्य आए थे, वह रिकॉर्ड के लिए अटेंडेंस शीट लेना बहुत ज़रूरी है। Safety committee meeting होने के बाद एमओएम बनाने का, मिनट्स ऑफ मीटिंग बनाने का, और वह एमओएम हर एक committee मेंबर्स को मेल कर देने का, सेंड कर देने का। जितने भी सदस्य, जितने भी committee मेंबर्स मीटिंग में हाजिर थे उन सबको मेल करना जरूरी है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो।